हे गाईज, विलकम बैक तो दे सेशन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गगन यान मिशन के बारे में, यह जो हमारा गगन यान मिशन है, वो काफ़ ज़दा relevant topic है, आपके UPSC CAPF Assistant Commandant 2013 इस इक्जाम के लिए, इस topic के ऊपर basically हम report writing देखने वाले हैं, और इस topic का relevancy आप ऐसे पता कर लेजे, क्योंकि यह जो topic है, वो काफ़ ज़दा issues के अंदर रहा है, और इसके ऊपर आपको editorial काफ़ी ज़दा देखने को मिले हैं, तो इसलिए हम बात करेंगे कि गगन यान मिशन के ऊपर हमारी report क्या हो सकती है, तो आए वीडियो का start करते हैं, तो जब ही हम report लिख लिखते हैं, तो report लिखने के लिए हमें एक format मिलता है, और उसी format को हमें follow करना चाहिए, और इस format के अगर मैं बात करूं, तो इस format के अंदर आप क्या कर सकते हैं, कि सबसे पहले आप जो है, अपनी heading लिख सकते हैं, heading के बाद आपको लिखना होता है कि यह कौन लिख रहा है या फिर कोई भी random आप प्लेस लिख सकते हैं, इसके बाद मैं बात करूं, तो हमें date लिखनी होती है, और date अमूमन आप past के ही लिखते हैं, क्योंकि report आपको देनी होती है, तो वो past की ही होगी, तो इसलिए हम past की ही क्या करेंगे, date को यहाँ पर लिखेंगे, अब सुरू कर करते हैं अपने content से कि हमारा content इस report के लिए क्या हो सकता है, तो basically हमारा content यह हो सकता है, कि according to the Indian Space Research Organization, जिसे हम ISRO कहते हैं, तो ISRO के अनुसार अभी क्या हुआ था, कि the गगन यान project is aimed at showcasing India's ability to send humans into space, कहने का मतलब क्या है, कि जो हमारी Indian Space Research Organization, जिसको ISRO कहते हैं, उसके अनुसार ग वो क्या करें, प्रदर्सित करेगा कि उसके पास भी ऐसी ability है, कि वे अपने human को space के अंदर भेजने की जो ability है, वो गगन यान project के अंदर हम क्या कर सकते हैं, प्रदर्सित कर सकते हैं, according to ISRO, यानि कि Indian Space Research Organization, इसके बाद हम क्या लिख सकते हैं, कि the plan is to launch a crew of three people and have them orbit the earth a distance of 400 km for a mission lasting three days, क्या कहे गया यह? यह यह कह रहा है कि देखो, सो हमारा यह plan है ना, the plan is to launch, यानि कि यह नहीं प्लान है, इसके अंदर हम क्या करेंगे? लांच करेंगे अपने three crew members को, यानि कि वो हमारे three crew members होंगे, उनको इस plan के तहट हम क्या करेंगे? करेंगे और वह क्या करेंगे वह जो हमारी एर्थ की और बीट है उसका वह परिकरमा करेंगे कितने डिस्टेंस से बसक्राइब 400 किलोमेटर की डिस्टेंस होती है वहां से वह उसकी परिकरमा करेंगे और यह परिकरमा कितने क्यों हैं जो तीन क्यों मेंबर हमारे गए हुए होंगे वह क्या होंगे वापस प्रिट्वी पर उनके लेंडिंग करा ऐसा कि जो कि इंडियन सी वाटर स्के अंदर के उनकी लेंडिंग हो नहीं है दप्रोजेक्ट वह इनिशली डेपलप इंदर 2007 कहने का क्या मतलब है तो यह जो हमारा प्लान है इसको डेपलप किया जारा है 2007 से और इसको जो गौर्मेंट की अप्रूबल है वो बिसकली कब मिले थी 2018 के अंदर गौर्मेंट ने भी से अप्रोब कर दिया था कि इस प्लान के उपर हम काम कर सकते हैं इसकी जो बजट है वो अ नेक्स पैराग्राफ के अंदर क्या लिख सकते हैं नेक्स पैराग्राफ के अंदर हम यह लिख सकते हैं कि human space fight will serve as a source of inspiration from young people and the entire nation कहने का क्या मतलब है यह human space fight plan है जो हम बना रहे हैं यह बिसकली क्या करेगा कहीं ने कहीं हमारे जो young people हैं और जो पूरा का पूरा देश है कहीं कहीं motivate करेगा pursue their career in science and technology तो यह basically क्या करेगा जो हमारे large number of students है ना उनको कहीं ने कहीं यह pursue करेगा कि आप अपना करियर किसके अंदर देखिए जो science and technology है उसके तरफ आप अपने career को जो है वो move करें कहीं ने कहीं इसके लिए जो है motivate करेगा हमारा human space fighter plan ठीक है इसके बाद हम क्य लिख सकते हैं कहीं ने कहीं अगर जो हमारे students हैं वो अपने career को science and technology की तरफ परशू करते हैं तो contributing to the development of our country तो कहीं ने कहीं हमारे जो country की development है उसमें कहीं ने कहीं वो भी अपना योगदा दे पाएंगे India will become the fourth country to launch as a human space mission यानि की पूरे दुनिया के अंदर जो भारत है वो हमारा चौता ऐसा देश बन जाएगा जिसने की human space mission जो है वो launch किया है अगर हम इसे successfully complete कर लेते हैं तो यह जो हमारा गगणयान mission है ना यह केवल हमारे भारत के लिए ही एक गौरवानवित होने की बात नहीं है बट also establish India as a significant player in this space industry कहने का मतलब यह है कि अगर यह गगणयान mission जो है वो सफल हो जाता है तो नो केवल इससे भारत के लिए गर्व की बात होगी बलकि भारत जो है वो महत्तपूर्ण खिलाडी के तौर पर भी उभरेगा अगर हम इस गगणयान के mission के सफलता की बात करते हैं तो next paragraph में क्या लिख सकते हैं तो basically हम next paragraph में यह लिख सकते हैं कि in June 2019 यानिकि 2019 की हम बात कर रहे हैं जून की उस समय क्या हुआ था कि the human space fight center of ISRO यानिकि जो ISRO की human space fight center है and Russian government on glass cosmos signed an agreement for training purpose यानि कि जो हमारी ISRO है और जो रसिया की glass cosmos है उनके बीच में क्या हुआ एक deal हुई एक agreement हुई और उस agreement के अंदर हमने training purpose को लेकर के बात करी और दोनों ही देशों के बीच में सहमती बनी और दोनोंने sign किया this agreement involved Russian assistance in selecting candidates, conducting medical examination and providing space training कहने का मतलब है यह जो हमारी agreement थी इस agreement में यह कहा गया कि जो रसिया है वो क्या करेगा हमारी help करेगा हमारी assist करेगा किसी में कि जो हमें candidate select करना है कि कि वो कौन से candidates होंगे जिनको हम क्या करेंगे गगन यान mission के लिए भेजेंगे इसके अंदर रसिया हमे support करने वाला है वो हमें help करने वाला है वो उनकी medical examinations basically उनको वो conduct करेगा यानिका medical check-up किया जाएगा वो रसिया की दोरा किया जाएगा उनको प्रॉपर ट्रेनिंग है वो भी रसिया की दोरा ही provide कि जाएगी the selected candidate will receive comprehensive training on the system of the seos managed aircraft and will also experiences short period of weightlessness abroad the abroad the II जिसको double I भी बोल सकते हैं 76 MD के aircraft कहने का मतलब क्या है कहने का मतलब यह है कि जो रसिया है उसका काम यह दिया गया इस agreement के अंदर जो हमने sign करी वो इस बात पर करी कि जो हमारी रसिया है वो क्या करेगी जो भी हमारे candidate है उनको वो select करेगी उसके अंदर वो हमारी सहायता क के अलावा हमने क्या देखा कि जो हमारी रसिया है वो उनका medical examination यानकी medical check-up भी करेगी उन्हें जो है वो training इस पेस की जो training है वो भी प्रोवाइड करेगी इसके अलावा जो उनके selected candidate है मानलो उनकी जो comprehensive training है वो भी उनके द्वारा कराई जाएगी और यह जो training है वो स्योज मै जाएगी तो यह जो हमारा aircraft है जिसका नाम है II-76 MD के aircraft तो इस aircraft के द्वारा जो उनकी training है वो हो नहीं है तो इसके अंदर पूरी चीज़ा हमने जो वो लिखे है जो fact है मतलब fact है जो की हो नहीं है तो उस इसको हमने slide के अंदर लिख दिया हुआ है next हम बात करते है next हमारी क्य गगन यान प्रोजेक्ट है ना यह क्या कर रही है इसका लक्स यह है कि भारत है भारत का जो human space fight capability है वो दुनिया के सामने बताई जाए लेकिन यह capability है ना has fast several delays लेकिन इस capability के अंदर भी काफिसादे जो delays है जो देरी है वो देखने को मिली है यानि कि हमारा यह first mission है गगन या है originally planned for December 2021 यानिकि originally सबसे पहली बार जब हमने इस mission की बात करे थी तो हमने यह plan किया था कि December 2021 तक क्या करेंगे हम इसकी testing कर लेंगे लेकिन हुआ क्या the mission had a two uncrewed fight scheduled prior in the final launch कहने का मतलब क्या था कि हमने originally यह plan किया था कि 2021 के अंदर हम दो ऐसे testing करेंगे जिसके अंदर हम unmanned बोल सकते हो ना कि man को नहीं भेजेंगे पहले हम testing करेंगे uncrewed mission को और वो जो दो mission है वो कहीं ने कहीं हम December 2021 तक पूरा कर लेंगे लेकिन हुआ क्या however due to the impact of COVID-19 pandemic लेकिन हमारे देश के अंदर या फिर पुरी दुनिया के अंदर भी आप दे यानि कि इसके वज़े से जो हमारा पहला uncrewed fighter fight was जो था उसको क्या किया गया री सेडूल्ड क्या गया बार बार पोस्पांड क्या क्या कि नहीं हम अभी नहीं कर सकते क्योंकि अभी हमेरे तैयारी पूरी नहीं हुई तो कि नहीं हम इसको आगे बढ़ाते गए और इसको आ बाद में कर लेंगे बाद में कर लेंगे लेकिन अभी क्या हुआ कि गवर्मेंट के तरफ से क्लेटेस्ट एनाउंसमेंट किया गया और उस एनाउंसमेंट के अंदर यह बात कहीं गई है कि जो हमारा टार्गेट है यानि कि हम दिसंबर 2023 तक क्या करेंगे इस गगन यान भी the government remains committed to ensuring the safety and success of the mission लेकिन गवर्मेंट है वो काफे ज़्यदा committed है और वो चाहती है कि यह हमारा mission है वो काफे ज़्यदा safely तरीके से और successfully conduct हो जाए और इसको लेकर कि हमारी गवर्मेंट है वो काफे ज़्यदा committed भी दिख रही है तो यह थे बिसकली हमारी reports हो कि हम गगन या mission के ऊपर देख सकते थे तो आई होब कि जो report है वो आपको अच्छे लगी होगी तो thank you for attending the session आपने session को यहां तक अटेंड किया अज के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद please do like and do share with your friend and do subscribe our channel also और join out telegram for the pdfs अगर इस session की pdfs आपको चाहिए तो आप हमारे telegram को जोइन कर लेज़ेगा वहाँ पर आपको यह सारी pdfs हो है वो free of course provide कर दे जाती है तो यह था basically हमारा गगन यान mission how was the session comment करके जरूर बता देज़ेगा मिलते हैं नए वीडियो में तब त हमारे हैं